नमस्कार इन्होंने आज मुझे CBI बुलाया है थोड़ी देर में घर से निकलूंगा पूरी मानदारी और सच्चाई से इनके सभी सवालों के जवाब देंगे जब कुछ गलत किया ही नहीं तो फिर छुपाना क्या यह लोग बहुत ताकतवर हैं किसी को भी जेल भीज सकते है किसी को भी जाहे किसी ने कोई जर्म किया हो या ना किया हो कोई फरक नहीं पड़ता है बहुत पावर्फुल लोग हैं कल से इनके सारे नेता चला चला के कह रहे हैं केजरिवाल को गिरफतार करेंगे केजरिवाल को गिरफतार करेंगे शायद बीजेपी ने CBI को आदेश भ बहुत एहंकार हो गया है सत्ता का हेंकार पावर का नशार किसी को कुछ नहीं समझते जिसको मर्जी धमकी देते रहते हैं जजों को मीडिया वालों को पत्रकारों को नेताओं को व्यपारियों को द्योगपतियों को सब को धमकी देते फिरते हैं हमारी बात मानो ने तो जेल म मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूं। अपनी भारत मां से बे इंतहा महबथ करता हूं। जान दे सकता हूं अपने मुल्क के लिए। मैं दस साल पहले राजनीती में आया। पहले सोचता था मेरा मुल्क इतना पिछडा क्यूं हैं। मेरे लोग इतने गरीब क्यूं है लोग अनपड क्यूं है आजादी के 75 साल भी मेरे युवा बेरोजगार क्यूं है क्यूं क्यूं अब पता चला कि ऐसा क्यूं है क्यूंकि हमारे नेताओं को जनता की परवाई नहीं है हमारे नेताओं को बस 24 घंटे गंदी राजनीती करनी ह हमारे ने तो बस 24 घंटे जेल में भेजने की धमकी देते रहते हैं इसको जेल में भेज देंगे उसको जेल में भेज देंगे इसको नहीं छोड़ेंगे उसको नहीं छोड़ेंगे यो लोग धमकी दे रहे हैं कि केजरीवाल को जेल में भीज देंगे भीज दो जरूर भेजो इससे क्या होगा देश की समस्याइंस दूर हो जाएंगी केज जिवाल को जेल में भेजने से सबको रोजगार मिल जाएगा सबको शिक्षा मिल जाएगी नहीं ना हाँ आपके एहंकार की संतुष्टी जरूर हो जाएगी आठ साल में मैंने दिल्ली के सारे स्कूल ठीक कर दी है तीस साल में आपने गुजरात का एक एक भी स्कूल ठीक नहीं किया एक भी स्कूल जब आपको गुजरात में एक स्कूल में जाके फोटो खिचवानी थी तो उसके लिए भी आपको पूरे गुजरात में एक भी स्कूल नहीं मिला आपको टेंट में एक नकली क्लास बना के फोटो खिचवाने पड़ी अच्छ साल में दिल्ली में धेरों मोहला क्लिनिक खोल दिये अस्पताल बना दिये सबका इलाज मुफ्त कर दिया शांदार इलाज कर दिया 15 साल में मध्यपरदेश में आप से क्यूं नहीं हु क्योंकि आपको करना ही नहीं है आपको देश से कोई लेना देना ही नहीं है आपकी बला से तो देश जाए भाड में बस आपकी सत्ता बनी रहे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन सकता था आप जैसे नेताओं और पार्टियों ने अभी तक नहीं होने दिया अपने खड़ा हो गया अब भारत बेचैन है भारत को आगे बढ़ना है बहुत तेजी से आप जैसे राष्ट्र विरोधी लोग चाहे अब जो मर्जी कर लें लेकिन अब भारत रुकेगा नहीं भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना मेरी जिंदगी का मिशन है अब यह एक- पचास यूनिट से ज्यादा इंसुनिल लेता हूं इतनी शुगर होने के बावजूद ब्रश्टाचार के खिलाफ एक बार मैंने दस दिन का और एक बार पंद्रा दिन का इंशन किया था उस वक्त सभी डॉक्टरों ने कहा कि इतनी शुगर वाला मरीज भूखा रहेगा त आप क्या थो केजरीवाल भृष्टाचारी है मैं पहले इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चाहता जितने मर्जी करोड़ों रुपए कमा लेता हूं उस नौकरी को लात मार के कई वर्शों तक मैं दिल्ली की जुग्गी बस्तियों में ने काम किया है तब तो हम प्रधान मंत्री जी अगर केजरीवाल भ्रष्ट है तो दुनिया का कोई आदमी मांदार नहीं है केजरीवाल देश के लिए जीता है और देश के लिए मरेगा आप मुझे सौ बार सीब्याइडी बुलाओगे तो मैं सौ बार जाओंगा आप हम भारत के लोगों को परिशा कर सकते हैं पर अब आप भारत को रोक नहीं पाओगे भारत दुनिया का नंबर वन देश बन के रहेगा जैहंद